मेरी बहुत अच्छी ज़िंदगी चल रही थी, इसने कुछ पैसों के लिए मेरी सारी ज़िंदगी तबाह कर दी। वो मैंने तस्वीरें अभी तक नहीं देखी, मेरी फैमिली ने देखी हैं। और इस बंदे को पता है इसने किस लिए बनाई थी? सीधा साफ कह देता मेरे पास वो वापस पैसे करने के लिए नहीं है, मेरी ज़िंदगी तबाह ना करते ये लोग। मैं अभी इसलिए मीडिया पे आई हूँ, जो इन लोग इन लोगों का शिकार हो रहे हैं, मैं उनसे ये कहना चाहती हूँ ज़रा एहतियात करें। इन लोगों ने मेरे साथ गलत किया ना तो दुनिया देखेगी इन लोगों को। कुछ पैसों के लिए इसकी माँ ने, इसके बाप ने और इसने एक दूसरे का सबने साथ दिया है। मैं कहती हूँ इनका गांव क्या पूरी दुनिया देखेगी, मेरी बददुआएं इन लोगों के साथ है। आज मुझे अकेला करके जो इंटरव्यू आता है उसके नीचे गंदे गंदे कमेंट भेजते हैं। इनकी इस असलियत मैं दुनिया को दिखाऊंगी ये कैसे लोग हैं। ये सिर्फ पैसों के साथ चलने वाले हैं, रिश्तों के साथ नहीं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम kanwal shehzadi है, मैं गुलबर्ग की रिहायशी हूँ। मैं बहुत खुशबाश लाइफ गुजार रही थी। मैं कपड़ों का काम कर रही थी। मैंने एक पोस्ट लगाई हुई थी। पोस्ट पे मुझे एक मैसेज आया था अदील नामी शख्स का। उसने उस पोस्ट को लाइक किया और कमेंट भेजा कि मैं भी एक डिज़ाइनर हूँ, तो मुझे आपसे का, आपके साथ काम करना है। तो उसके बार बार कहने पे उसको मैंने बुलाया। वो फोर्ट्रेस में पहली दफ़ा मुझे मिला था। तो कह रहा था मैं भी दुबई का बहुत बड़ा डिज़ाइनर हूँ। तो फिर वो मिला तो उसने कुछ उसके पापा ये कपड़े बनाते हैं लोन की कुर्तियाँ, वो साथ में लेके आया हुआ था। तो कपड़े मैंने देखे थे उसके पास, पर हमने इसको एक लहंगा डिज़ाइनिंग के लिए दिया था। मुझे नहीं पता वो खुद करके लाया या किसी से करवाया, वो लेके आया ज़रूर था। बाकी लोन के कपड़े हम उससे लेते थे क्योंकि उसके पापा का काम था ये। इसी तरह इसका मेरा कारोबार में लेन देन बढ़ता रहा। ये एक दिन कहता है कि मुझे शेखपुरा से आते आने में बहुत टाइम लग जाता है, आने जाने का मसला है, तो अगर रहाइश मिल जाए तो। मेरे पास एक कमरा था, मैंने उसको रेंट पे वो दे दिया। मैं खुद सुबह के टाइम पार्लर जाया करती थी, पार्ट टाइम में ये कपड़ों का काम करती थी। इसी तरह इसके साथ बिजनेस में बातचीत बढ़ती रही, ये घर का बेती बनता रहा। फिर एक दिन इसने मुझे कहा कि मैं यू के में भी हमारे जानने वालों की बुटीक है, अगर आप जाना चाहें तो। मैंने इसे पूछा कितने पैसे लगेंगे, मैं वैसे इतने अफोर्ड नहीं कर सकती। इसने कहा कि आपको एक मुकाम मिलेगा अगर आप ये काम करना चाहें तो। मैं भी लालच में आ गई। मैंने इससे पूछा, इसने कहा सात लाख रुपया लगेगा। मैंने इससे पूछा कि कितने तकरीबन कितने दिनों में चले जाऊंगी। इसने कहा जल्दी से जल्दी मैं काम करवा दूंगा सात लाख रुपए में। मैंने इसको किसी तरह जैसे भी करके इसको सात लाख इकट्ठा करके दिया, पर मैंने इकट्ठी अमाउंट नहीं दी थी इसको, कुछ कुछ करके दिए थे। जैसे सात लाख रुपए पूरा हो गया और एक बच्चे मेरे बच्चों का रिक्शा ड्राइवर था, इसने उससे भी कहा कि मैं लूलू एक्सचेंज में आपको ड्राइवर लगवाऊंगा। इसने कार ड्राइवर और रिक्शा ड्राइवर से भी सत्तर सत्तर हज़ार रुपया लिया था कि आज आप पासपोर्ट आपका मिल जाएगा, आज ये चीज़ मिल जाएगी, आज ये चीज़ मिल जाएगी। इसी तरह करके ये अपना बंदोबस्त करता रहा। इसने हम सबसे पैसे लिए और ये दुबई खुद चला गया।
जब मैंने इसकी व्हाट्सएप पे तस्वीर देखी, स्टेटस लगा हुआ था इसका एयरपोर्ट का, इससे मैंने राब्ता करने की कोशिश की, नहीं हो सका। दो तीन दिन बाद मेरा इससे राब्ता हुआ। ये कहने लगा मैं तो दुबई आ गया हूँ, तो आप लोगों की चीज़ें आपको एक आदमी आके दे जाएगा। जैसे कि वो चीज़ों का इंतज़ार मैं करती रही, वो आदमी ना आया। अदील से मेरी बात हुई तो कहता है कि कल आप दोनों की फ़्लाइट है माँ बेटे की, तो टिकट ओके करवानी है, मुझे पैसे दो। मैंने उसको दिया था छत्तीस हज़ार रुपया, पैंतीस या छत्तीस हज़ार इसके अकाउंट में ट्रांसफ़र करवाया। उससे अगले दिन कहता है कि तुम्हारे बेटे ने भी तो जाना है, उसके लिए भी पैसे दो। बीस हज़ार रुपया मैंने जैसे तैसे करके उसको करके दिया। ये दो तीन दिन बाद खुद आ गया पाकिस्तान। पाकिस्तान आया तो फिर मुझे मिला ये शादरे में पेट्रोल पंप के पास। पेट्रोल पंप के पास आया, मैंने कहा तुमने मेरी चीज़ें नहीं दी, सब कुछ ले लिया है, तो अब क्या करना है। इसने कहा मुझसे ज़्यादा होशियारी ना दिखाना, मैंने तुम्हारी कुछ तस्वीरें और वीडियो बनाई हुई है, अगर ज़्यादा होशियारी दिखाई तो वो मैं यूट्यूब पे अपलोड कर दूँगा। ये बार बार मुझे ब्लैकमेल करता रहा उन चीज़ों को रख के। मैंने घर वालों के कान में कुछ बातें डाली हुई थी, पर वो अपनी इज़्ज़त की खातिर चुप थे, वो मेरी बात को सीरियस नहीं ले रहे थे। इसी तरह करते इन लोगों ने डेढ़ साल मुझे ब्लैकमेल किया। मेरे हस्बैंड को तस्वीरें भेज दी, मेरी फैमिली को तस्वीरें भेज दी, मुझे डिवोर्स करवाई, मेरी फैमिली से मेरा सारा ताल्लुकात ख़त्म करवा लिया। उसके बाद इन लोगों ने फिर ब्लैकमेल करना शुरू किया। मैंने एफ आई ए जाने की कोशिश की, एफ आई ए जाने जाने लगी तो इन लोगों ने एफ आई ए से बचने के लिए निकाह करवा दिया कुरान पाक को रख के। कुरान पाक को रख के निकाह करवाया। इन लोगों ने कहा कि अगर आपका ईमान कुरान पाक पे है तो आप निकाह कर लो, अगर मैंने ज़िंदगी ख़राब की है मैं बना भी दूंगा। जैसे ही निकाह हुआ ये अपने घर चला गया, धमकियाँ देने लग गया कि मेरे पास हक महल होगा, मैं तुम्हें डिवोर्स दे दूँगा। उसके बाद अपने घर वालों से चोरी आता था। इसके घर वालों को हर चीज़ का पता था। इसके घर वाले भी इसका साथ देते रहे हैं, इसके पापा, इसकी माँ, वो भी मेरे पास आते जाते रहे हैं। इसके घर वाले इसका साथ देते रहे हैं हर बुरे काम भी। मेरे अलावा भी ये काफ़ी लड़कियों के साथ ये सब कुछ करता रहा है, मेरे साथ ऐसा कुछ सब कुछ करता रहा है। इसके घर वाले भी मुझे फ़ोन करके गाली गलौज देते रहे। जब कहने लगे कि हम तुम्हारा साथ देंगे, तुम हमारे साथ तावन करो, हम तुम्हें इज्जत से घर लेके आएंगे। इज्जत के नाम पे इसके घर वाले भी मेरे साथ घिनौना खेल खेलते रहे। वो लैदा से मुझे खाते रहे, जो मेरी जमा पूंजी या कोई मेरी हेल्प करता था अकेले देख के, फैमिली में से ही कोई चोरी छुपे हेल्प करता, ये चीज़ें मेरी, मेरे पैसे हर चीज़ ले लेते थे कि तुम्हें घर लेके आना, ये भी तुम्हारा घर है, प्यार मोहब्बत से ये भी मुझसे लेते रहे हैं। मेरे पास वो भी चीज़ों का प्रूफ है, अदील के भी सब ब्लैकमेल के प्रूफ हैं। इसका जो छोटा भाई है वो भी कपड़े जूती हर फरमाइश करता रहा है। आज इन लोगों को मैं गंदी नज़र आ रही हूँ क्योंकि मैं अपने हक के लिए आई हूँ मीडिया पे। उसके बाद मैं अदील की बेटी थी, अदील को पता चला मैं प्रेग्नेंट हूँ, अदील को पता चला और उसके घर वालों को वो इस चीज़ के लिए एग्री नहीं थे। इसने अपने घर वालों के कहने पे अपनी बेटी को भी मार दिया।
झूठा मुझसे एग्रीमेंट करवाया, झूठा एग्रीमेंट, दोबारा इन लोगों ने मुझे धोखा दिया। मैं आज इस मुकाम पे हूँ अदील की यकीन अदील पे यकीन कर कर के।
एग्रीमेंट किस चीज़ पे करवाया?
एग्रीमेंट इन लोगों ने करवाया था, अदील पे मैंने केस किया हुआ था, तो इन्होंने केस माफ़ करवाने के लिए एग्रीमेंट करवाया। इसके बाप ने मुझे ये कहा कि मैं कच्ची ज़मानत करवानी है अदील की और कुछ नहीं, हम तुम्हें बाइज्जत ज़िंदगी देंगे। इन लोगों ने वो एग्रीमेंट भी मुझसे धोखे से करवाया है। उस एग्रीमेंट की ज़ीरो वैल्यू है, मेरा भी चलान नहीं आया। तो ये अभी भी लोग मुझे बात बात पे धोखा दे रहे हैं। ना तो वो मुझे रखते हैं ना मुझे छोड़ते हैं। सब जहाँ जाना होता है वहाँ कहते हैं हमने इसको रखना है, बाद में मुझे ब्लैकमेल करते हैं। अदील के पास कुछ वॉइस मैसेज मेरे हैं जो अदील मुझे उन चीज़ों पे ब्लैकमेल कर रहा है। तो मैं चाह रही हूँ, मैं मैं खुद बताना चाह रही हूँ, मेरे वॉइस हैं उसके पास और वो चीज़ें रख के मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं। अब भी मेरे बेटे की भी है, क्योंकि ये पहले मेरे बेटे को मारते रहे हैं, अगर वो कुछ बोलता था तो उसकी रिकॉर्डिंग कर लेते थे। अब ये दोबारा से मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं। मेरी इन लोगों से ना जान छुड़वा दें बस। मैं इसलिए मीडिया पे आई हूँ ताकि इन लोगों के जाल में कोई और लड़की ना फंसे। ये पूरी फैमिली इस तरह की है, गांव में अपनी इज्जत बना के बैठे हुए हैं, गांव से बाहर लोगों की बेटियों की इज्जत खराब कर रहे हैं। मेरे पास हर चीज़ के प्रूफ हैं। जब इन लोगों को पता चला कि वो बेटी है, इन लोगों ने अल्ट्रासाउंड करवाई, बेटी का पता चला तो इन लोगों ने उस बेटी को मारने की कोशिश की, साथ मुझे भी। इन लोगों ने उस बेटी को मार दिया कि हमारी जान छूट जाए इस औरत से और बेटी से भी।
वो मुझे मारा था ना, तो मैं अपनी बेटी को जब
आपे मैं इन्नियां क्लियर चीज़ां किस तरह दसां?
ਨਹੀਂ ਨਾ, ਦੱਸ ਨਾ।
एक लाइन में बता दो ना।
ਬਾਹਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਆਏ ਅਗਲੇ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਿਆ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਤਸ਼ੱਦਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਨਾ।
बेटी किस तरह
मैं पाँच माह की हामला थी, इन लोगों को पता चला कि बेटी है, इन लोगों ने मुझे मारने की कोशिश की, साथ में उस बेटी को।
बेटी किस तरह?
बेटी तो मर गई, मैं बच गई। वो केस भी इन लोगों ने धोखे से मुझसे माफ़ करवाया कि ये कह के सिर्फ ज़मानत है। वो बाद में मुझे पता चला कि पक्की ज़मानत करवाई थी। मैं रिपोर्ट करवाई है, पुलिस मेरे साथ तावन नहीं कर रही, केस भी चला हुआ है और अभी तक चलान नहीं आया। ये लोग अभी भी मुझे ये सारी चीज़ें रख के ब्लैकमेल कर रहे हैं। तो मैं चाहती हूँ जो भी हैं, जिनको पता है ये केस चल रहा है, जो कानूनी अदारे हैं, मेरी मदद करें इस सिलसिले में। ऐसा कुछ भी नहीं है, वॉइस मैसेज है कुछ। जब ये मुझे गाली गलौज देते थे तो वो डिलीट कर देते, जो मैं देती थी गाली गलौज वो सेव कर लेते थे। वो चीज़ें रख के ये मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं अब कि तुम्हारी चीज़ें ये हमारे पास हैं, ये हैं, हम मीडिया पे लेके आएंगे। ले आए सर, मुझे नहीं डर, मेरी ज़िंदगी तबाह कर दी इन लोगों ने, पैसा भी खा लिया है। ये मेरे पास एग्रीमेंट है जो इन लोगों ने करवाया था, तो ये एक सौ रुपये का एग्रीमेंट जो धोखे से केस माफ़ करवाने के लिए करवाया था इन लोगों ने। इसके अलावा ये निकाह नामा है जिस पे पाँच लाख रुपए हक मैं लिखा हुआ है, बाकी मेरी ज़िंदगी तो खा गए। अब उन लोग ये लोग मुझ पे गंदी तोहमतें गंद फैलाते हैं कि ये खुला ले ले। नहीं, मेरा मेरे पहले हस्बैंड से कोई राब्ता नहीं है, मेरे बच्चे उनके पास हैं। इन लोगों ने मेरी खुशहाल ज़िंदगी तबाह की है। मैं अच्छी खासी खाती पीती अपने घर में थी, बस मेरे मेरे से एक गलती मैंने इस बंदे पे एतबार किया, ऊंचाई हासिल करने के लिए, बुलंदी हासिल करने के लिए सोच के कि औरत भी कुछ कर सकती है। मैं इसकी बातों में आ गई, पर मैं गलत नहीं थी, ना मेरा इसके साथ कोई रिलेशन था, सिर्फ बिजनेस की हदूद थी। और ये ये बड़ी प्लानिंग से आया है। ये इसी तरह और लड़कियों की भी ज़िंदगी तबाह करता है। मेरे पास वो भी प्रूफ है, पर मैं उन लड़कियों का नाम नहीं लेना चाहूँगी, वो भी किसी के घर की इज्जत है। मैं अगर मीडिया पे आई हूँ ना, लड़की को बचाने के लिए आई हूँ, मैं ये शौक से नहीं आ रही, और ना मुझे आप लोगों के गलत गलत कमेंट लेने का शौक है, क्योंकि ऐसे लोगों से मैं मैं तो अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर चुकी हूँ। मैं नहीं चाहती कि कोई और भी करे। इस इनकी पूरी फैमिली के मेरे पास वॉइस मैसेज और कॉल पड़ी हुई है जिस पे ये मुझसे पैसे मांगते रहे हैं। आज मुझे गंदा गंदे गंदे खिताब दे रहे हैं। जब मैं पैसे देती थी तब मैं इनके घर की इज्जत थी, जब मैंने पैसे देना बंद कर दिए मुझे ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया इन लोगों ने। वो तस्वीरें इसने मुझे नहीं पता किस टाइम बनाई किस टाइम नहीं बनाई, इसने पर बनाई, बड़ी प्लानिंग से बनाई, बड़ा शातिर दिमाग चलाया इसने।